हाँ तो नमस्कार प्यारे दोस्तों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे राजस्थान के इतिहास की और राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत हम बात कर रहे थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था प्यारे दोस्तों। सबसे पहले इसके कारणों का जिक्र किया, कारणों के जिक्र बाद इसका क्या क्या स्वरूप रहा यहाँ पर वो देखा। और अब जो बात करने जा रहे हैं हम कौन से विद्रोह की बात करने, हमने देखा सबसे पहले नसीराबाद विद्रोह देख लिया था। नसीराबाद के बाद हमने नीमच विद्रोह का जिक्र कर लिया था और नीमच विद्रोह की बात करें तो उसके बाद जो हमारे सामने विद्रोह आता है प्यारे दोस्तों वो कौन सा, भरतपुर विद्रोह की जिक्र कर लिया था हमने। उसके बाद जो जिक्र करते हैं हम बात करते हैं किसकी बात कर रहे हैं, अठारह सौ सत्तावन क्रांति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ पर, राजस्थान में। कहाँ पर प्यारे दोस्तों, राजस्थान। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जिक्र करें। अब बात करने जा रहे हैं हम कौन से विद्रोह की, एरिनपुरा विद्रोह की। किसकी, एरिनपुरा विद्रोह की। एरिनपुरा विद्रोह की बात करने जा रहे हैं। एरिनपुरा विद्रोह किस प्रकार से होता है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर एरिनपुरा छावनी में जो विद्रोह होता है, यहाँ के कुछ सैनिक, ध्यान से सुनिएगा प्यारे दोस्तों, यहाँ के एरिनपुरा के कुछ सैनिक कहाँ पर प्यारे दोस्तों अभ्यास करने के लिए माउंट आबू गए हुए। एरिनपुरा के कुछ सैनिक अभ्यास करने के लिए कहाँ गए हुए थे, माउंट आबू गए हुए थे। माउंट आबू सिरोही में पड़ता है और माउंट आबू में जो अभ्यास के लिए गए हुए थे कुछ सैनिक, और उसी दौरान कहा जाता है कि माउंट आबू में जो एजीजी का मुख्यालय भी उधर ही था। एजीजी का मुख्यालय भी कहाँ है, माउंट आबू सिरोही में भी। और इस समय एजीजी कौन था भाई, जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। कौन था AGG, George Patrick Lawrence AGG था। और एजीजी का मुख्यालय कहाँ पर भाई, जहां से बात करें इसी समय कहा जाता है प्यारे दोस्तों लगभग नब्बे सैनिक, कितना देखिएगा मैं एक चार्ट के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूं प्यारे दोस्तों, चलिएगा यहाँ पर एक डायग्राम के माध्यम से हम समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले ये जो डायग्राम बना रहा हूं प्यारे दोस्तों, के माध्यम से हम समझने की कोशिश करेंगे।
इधर आ जाएगा दिल्ली। क्या आ जाएगा भाई? दिल्ली आ जाएगा। और यहां पर है आपका जोधपुर। क्या है यहां पर? जोधपुर। और जोधपुर का जो शासक है, शासक कौन है जोधपुर का भाई? तख्त सिंह। तख्त सिंह। जोधपुर का शासक कौन है? तख्त सिंह। यहां पर आ जाएगा आपका माउंट आबू। क्या आ जाएगा? माउंट आबू। माउंट आबू आ जाएगा। और माउंट आबू यहां पर ही आपके एजीजी का मुख्यालय, किसका? एजीजी का मुख्यालय। और एजीजी कौन है? George Patrick Lawrence. कौन है? George Patrick Lawrence. George Patrick Lawrence क्या है आपका? एजीजी। और एजीजी का मुख्यालय कहाँ है? माउंट आबू में। देखिएगा प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है। अब जो बात करने जा रहे हैं इसके माध्यम से आपको समझना है, ये जो मार्ग है इसी मार्ग में यहाँ पर पास में पड़ता है, क्या पड़ता है? एरिनपुरा। क्या पड़ता है? इस जगह पर जो गांव है एक, इस जगह पर जो गांव है प्यारे दोस्तों ये पड़ता है एरिनपुरा। कौन सा? एरिनपुरा, एरिनपुरा, ठीक है। और यहाँ पर थोड़ा इससे आगे चलें, यहाँ पर जो पड़ता है आउवा। क्या पड़ता है? आउवा। आउवा ये पाली में पड़ता है। कहाँ पड़ता है भाई? आउवा पाली में पड़ता है। और यहाँ पर जो पड़ता है ये मेन सेंटर पर जो गांव था, इस स्थान का नाम है खेरवा। कौन सा है? खेरवा। और यहाँ पर पास में ही, के पास ही एक स्थान पड़ता था, यहाँ पर पास में ही, इसका नाम था बिथोड़ा। कौन सा था भाई? बिथोड़ा। बिथोड़ा कौन सा स्थान था? बिथोड़ा, ठीक है। और इस बिथोड़ा के पास ही थोड़ा सा आगे चलेंगे, यहाँ पर आ जाता है आपका केलावास। क्या हो जाता है? केलावास। कौन सा? केलावास। यहाँ पर कौन सा गांव है? केलावास। और यहाँ पर आवा, और यहाँ पर आपका माउंट आबू। क्या है? माउंट आबू। और ये जो मिडिल वाला सेंटर है, यहाँ पर जो देख रहे हैं, यहाँ पर के खेरवा। कौन सा है? खेरवा। और ये भी कहाँ पड़ता है? पाली में। कहाँ पड़ता है भाई? पाली में पड़ता है प्यारे दोस्तों। ये इस तरीके से ये रोड मैप है। और ये रोड कहाँ जा रहा है भाई? अंत में जाकर किधर पहुंच रहा है? ये अंत में देखे तो ये जो रोड है जा रहा है आपका दिल्ली की ओर। किधर जा रहा है? दिल्ली की ओर जा रहा है। ये हाईवे है, नेशनल हाईवे, जो दिल्ली की ओर चला जा रहा है।
नेशनल हाईवे है, ये दिल्ली की ओर जा रहा है। और इसकी की बात करें प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन है यहाँ पर? अब कंडीशन ये है कि एजीजी एजीजी यहाँ था और एरनपुरा के कुछ सैनिक, एरिनपुरा यहाँ पर है। इस एरिनपुरा के कुछ सैनिक कहाँ पर युद्ध का अभ्यास करने के लिए गए हुए थे? माउंट आबू में गए। कहाँ गए हुए थे भाई? माउंट आबू में युद्ध अभ्यास करने के लिए गए हुए थे एरिनपुरा के सैनिक। अब एरिनपुरा के सैनिक यहाँ गए हुए थे तो इस समय ये यहाँ पर कहा जाता है लगभग नब्बे सैनिक थे, लगभग नब्बे सैनिक थे। और यहाँ पर क्या कर देते ये 21 अगस्त को, क्या प्यारे दोस्तों, यहाँ पर 21 अगस्त को, कब? 21 अगस्त को, इस अगस्त को क्या कर देते हैं, यह क्रांति कर देते। क्या कर देते हैं? क्रांति कर देते हैं, क्रांति कर देते हैं, ठीक है। 21 अगस्त को कर, क्रांति कर देते हैं। क्रांति कर देने के पश्चात इसका पुत्र, किसका? जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस का पुत्र, जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस का पुत्र था अलेक्जेंडर। क्या था नाम इसका? अलेक्जेंडर। क्या नाम था? अलेक्जेंडर। अलेक्जेंडर को मौत के घाट उतार देते। यहां पर क्रांति की शुरुआत कर दी जाती है 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। कब कर दी जाती है प्यारे दोस्तों? 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को क्रांति की शुरुआत कहां पर कर दी जाती है? माउंट आबू सिरोही में कर दी जाती है। किसके द्वारा कर दी जाती है? एरनपुरा के स्वर्ण सैनिकों द्वारा कर दी जाती है। एरनपुरा में जो सैनिक सैनिक नियुक्त थे ये किसके थे? जोधपुर लीजियन की। यहाँ पर सैनिक टुकड़ी कौन सी नियुक्त थी? यहाँ पर जोधपुर लीजियन, जोधपुर लीजियन कौन सी थी? जोधपुर लीजियन के सैनिक थे। और यहाँ पर ये युद्ध अभ्यास के लिए कहाँ गए हुए थे? माउंट आबू गए हुए थे। और माउंट आबू में क्या कर देते? ये क्रांति कर देते, क्रांति की शुरुआत कर देते। कब? 21 अगस्त को। 21 अगस्त को क्रांति की शुरुआत कर देते हैं। 21 अगस्त को क्रांति की शुरुआत कर देने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, इसके बाद यहां से माउंट आबू सिरोही से कहां बढ़ते हैं? ये इधर की ओर बढ़ते हैं। और अपनी कहा जाता है कि यहाँ पर क्रांति का जो भी खजाना था, खजाने वजाने को लूट लेते हैं। खजाने को लूटने के पश्चात सभी पर अधिकार कर लेते हैं। यहाँ पर क्रांति पर, छावनी पर अधिकार कर लेते हैं। अधिकार कर लेने के पश्चात माउंट आबू से आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के पश्चात कहाँ पहुंचते हैं? आगे बढ़ने के पश्चात ये पहुंचते हैं कहाँ पर प्यारे दोस्तों? ये पहुंचते हैं एरिनपुरा। और एरिनपुरा में कहा जाता है कि एरिनपुरा में जो पुराने सैनिक थे या कुछ सैनिक थे, यहाँ पर भी आकर तेईस अगस्त को विद्रोह कर दिया जाता है। कब कर दिया जाता है? एरिनपुरा पहुंचते हैं। एरिनपुरा में आकर तेईस अगस्त को क्या कर दिया जाता है? विद्रोह कर दिया जाता है। और विद्रोह कर देने के पश्चात कब प्यारे दोस्तों? तेईस अगस्त, ठीक है। जब तेईस अगस्त को यहां पर विद्रोह कर दिया जाता है एरिनपुरा में जोधपुर लीजियन के सैनिकों द्वारा, कब कर दिया जाता है? तेईस अगस्त को।
तेईस अगस्त को, ठीक है, तेईस अगस्त को ये विद्रोह कर दिया जाता है। यहां पर इक्कीस अगस्त को और एरनपुरा में तेईस अगस्त को। यहां पर विद्रोह कर देने के पश्चात आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने की कहा जाता है कि इनको जो ये सैनिक थे इनको पूर्वीय सैनिक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पूर्वीय सैनिक। यहाँ पर जो पूर्व की ओर से आए थे इस कारण इनको क्या किया कहा जाता है? पूर्वीय सैनिक। क्या कहा जाता है? पूर्वीय सैनिक भी कहा जाता था। इनको पूर्व की तरफ से इधर से आए थे इस कारण इनको क्या कहा गया? पूर्वीय सैनिक कहा गया और इनके द्वारा यहाँ पर विद्रोह कर दिया जाता है। चलेगा आगे बात करें तो इक्कीस तेईस अगस्त को कहा एरनपुरा पहुंच जाते हैं। एरनपुरा पहुंचने के पश्चात क्या कंडीशन होती है प्यारे दोस्तों, यहां पर विद्रोह का आगाज कर दिया जाता है। यहां पर भी विद्रोह कर दिया जाता है तेईस अगस्त को। कब कर दिया जाता है? तेईस अगस्त को क्या कर दिया जाता है? विद्रोह कर दिया जाता है। क्रांति फैला दी जाती है, विद्रोह कर दिया गया, कर दिया। कब? तेईस अगस्त को यहां पर विद्रोह कर दिया गया और क्रांतिकारी किधर बढ़े? दिल्ली की ओर रवाना हुए और यहां पर पहुंचे। कहां पर पहुंचे भाई? यहां पर पहुंचे। यहां पर कौन सा? खेरवा नामक स्थान पर पहुंचे। खेरवा नामक स्थान पर यहां पर आवा का ठाकुर था कुशाल सिंह। आवा का ठाकुर कौन था? आवा का ठाकुर कौन था? आवा का ठाकुर, आवा का ठाकुर था कुशाल सिंह चंपावत। कौन था? कुशाल सिंह चंपावत। कौन था भाई? कुशाल सिंह सिंह चंपावत था, चंपावत। आवा का ठाकुर कौन था? कुशाल सिंह चंपावत था। और कुशाल सिंह चंपावत ने कहा जाता है कि ये यहाँ के सैनिक जो दिल्ली की ओर से आए थे सैनिक, यहाँ पर आकर इस कुशाल सिंह चंपावत से मिलते। थोड़ा सा फ्लैशबैक में लेकर चलता हूं, फ्लैशबैक में लेकर चलता हूं आपको जोधपुर की ओर, ठीक है। ये यहाँ पर किससे मिलते हैं? कुशाल सिंह से। अब ये सेना तो यहाँ तक पहुंच जाती है, क्रांतिकारी कहां तक पहुंच जाते हैं? खेरवा नामक स्थान तक पहुंच जाते हैं। खेरवा पाली में पड़ता है और इस स्थान तक पहुंच जाते हैं। इस स्थान पर पहुंच जाने के पश्चात सबसे पहले अब एक बार क्या होता है, यहाँ बिथोड़ा, और बिथोड़ा का जो है यहाँ का जो शासक था प्यारे दोस्तों, इसकी मृत्यु हो जाती है। बिथोड़ा के शासक की क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। जब बिथोड़ा के शासक की मृत्यु हो जाती है, मृत्यु हो जाने के पश्चात कुछ समय पश्चात जोधपुर के शासक से मिलने के लिए आवा का ठाकुर चल गया हुआ था। कौन गया? आवा का ठाकुर गया। कौन? कुशाल सिंह। किससे मिलने? जोधपुर के तख्त सिंह से मिलने। जोधपुर के तख्त सिंह से मिलने के लिए गया तो कहा जाता है कि इससे पूछा कि वो आवा है, सॉरी बिथोड़ा है, बिथोड़ा का शासक मर चुका है, मर चुका है तो फिर क्या करें कि वहां पर शासक वासक नियुक्त कर दिया? क्या कर दिया वहां? तो कहां से कि गुजरात के डर से मंगवा कर कर दिया। और कहा जाता है कि, कि बिना पूछे ही कौन भाई, तेरे से क्यों पूछूंगा पूछूंगा अर्थात तो आवा के ठाकुर कुशाल सिंह से चंपावत से बात कर रहे हैं। कौन? राजा तख्त सिंह। तख्त सिंह इससे कहते हैं कुशाल सिंह से कि मैं आपसे क्यों पूछूंगा, राजा मैं हूं, मुझे अधिकार है भाई नियुक्त करने का, तो कर दिया।
अच्छा तो ये बात है, तो कर दिया तो ठीक है भाई। अब कि नहीं कि कैसे ऐसे कैसे कर दिया कि ऐसे कैसे कर दिया कि ऐसे कैसे कर दिया कि राजा मैं हूं और तू कौन होता है इसके बारे में? भाई राजा मैं हूं और तू कौन होता है इसके बारे में पटलाएं करने वाला, तो बीच में टांग अड़ाने वाला। तो ये सारी चीजें अब कहा जाता है कि मैं कौन होता हूं तो मैं बताता हूं। वहां से कुशाल सिंह चंपावत यहाँ पर से जोधपुर के शासक से मिलने हुए गया था। वहां से जब वापस आता है तो बिथोड़ा का शासक जो नियुक्त किया था, यहाँ का शासक नियुक्त किया था प्यारे दोस्तों, किसको बनाया था? कान जी को। किसको बनाया था बिथोड़ा का? कान जी को। किसको बनाया? कान जी को बनाया था। जब ये आवा का ठाकुर कुशाल सिंह यहां से आता है वापस, इस कान जी को मारकर आ जाता है। आप बताओ कि क्या करूंगा मैं। और ये आता है किससे? जोधपुर के शासक से नाराज होकर तो आता ही है और ये कान जी को मार देता है। क्या कर देता है भाई? कान जी को मार देता है। मार देने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, ये जोधपुर का जो है ये तख्त सिंह इससे नाराज हो जाता है। किससे? ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत से या वो के ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत से कौन नाराज होता है? ये जोधपुर का शासक नाराज हो जाता है। अब जोधपुर का शासक नाराज हो जाने के बाद प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, जब ये नाराज था ही सही और यहां से किससे मिल जाता है? ये सेना से मिल जाता है। कौन सी सेना से मिल जाता है? इधर से एरनपुरा के सैनिक आए थे और इधर से कहा जाता है कि ये जो सैनिक आए थे तो उनसे मिल जाता है और मिल जाने के पश्चात ये इनके द्वारा एरिनपुरा के सैनिकों के द्वारा कौन सा नारा लगाया जा रहा था? एरिनपुरा के सैनिकों द्वारा जो नारा लगाया जा रहा था वो नारा लगाया गया था प्यारे दोस्तों कौन सा? चलो दिल्ली, चलो दिल्ली, मारो फिरंगी, मारो फिरंगी, ये नारा लगाया गया था। चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा किसके द्वारा लगाया गया था? यहां पर एरनपुरा के सैनिकों का द्वारा लगाया गया था। और एरनपुरा के सैनिकों में भी कौन था प्यारी प्यारे दोस्तों? यहाँ पर कहा, कहा जाता है कि यहाँ का जो व्यक्ति था आसोपा का ठाकुर शिवदान सिंह, कौन सा? शिवनाथ सिंह के द्वारा ये नारा लगाया गया था। कहाँ का? शिवनाथ सिंह के द्वारा ये नारा लगाया गया था। किसके द्वारा लगाया गया था ये नारा? शिवनाथ सिंह के द्वारा। आसोपा का, कहाँ का प्यारे दोस्तों? आसोपा का शिवनाथ सिंह। कहाँ का? आसोपा, आसोपा का शिवनाथ सिंह, आसोपा। और आसोपा का जो शासक था, यहाँ का शासक था शिवनाथ सिंह, शिवनाथ सिंह के द्वारा ये नारा लगाया गया था। अर्थात आपसे प्रश्न पूछ लिया जाता है कि किस सैनिक छावनी के द्वारा, किस सैनिकों द्वारा या क्रांतिकारियों के द्वारा चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा लगाया गया, तो वो लगाया गया था फिर दोस्तों कौन से सैनिकों के द्वारा लगाया गया था? एरिनपुरा के सैनिकों के द्वारा लगाया गया। किसके द्वारा लगाया गया था? एरिनपुरा के सैनिकों द्वारा लगाया गया था।
ये आगे बढ़े और यहाँ पर नारे लगाते हुए बैठे हुए थे और यहाँ पर देखिए किससे मुलाकात होती है, इस खेरवा नामक स्थान पर किससे मुलाकात होती है। यहाँ पर ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत से क्रांतिकारियों जो इधर से आए हुए थे, एरिनपुरा से आए हुए थे, इनसे मुलाकात होती है। इनसे मुलाकात होने के पश्चात ये नारा लगा रहे थे, चलो दिल्ली मारो फिरंगी, चलो दिल्ली मारो फिरंगी। तो ये क्या बोल रहे हो क्या आप? आवाज सुनकर कौन ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत उनके पास पहुंचता है। पहुंचने के पश्चात बात करता है और बात करने के पश्चात क्या होता है प्यारे दोस्तों कि क्या क्या नारा क्या लगा है, हम तो हमारे मिलने वाले, अरे यार अपन तो पड़ोसी हैं कि मिलने वाले हैं, तो हाँ कि मिलने वाले, एरनपुरा भी अपने पास ही है, तो मिलने वाले हैं तो बात करो कि मैं आवा का ठाकुर हूँ। हाँ तो जानते हैं कि भाई, और जानते हैं तो क्या कि क्या नारा लगा रहे थे, दोबारा रिपीट करो तो, चलो दिल्ली मारो फिरंगी, इस नारे को चेंज करो, चलो आवा, चलो आवा, ये ये करो नारा। और कहा जाता है इनको कहाँ ले जाता है, ये सारे क्रांतिकारियों को जो एरनपुरा से आए हुए थे ठाकुर कुशाल सिंह से मुलाकात करते हैं ये खेरवा नामक स्थान पर। खेरवा नामक स्थान पर मिलने के पश्चात सारे क्रांतिकारी किसके साथ, आवा के ठाकुर कुशाल सिंह के साथ कहाँ चले जाते हैं, आवा चले जाते हैं। कहाँ चले जाते हैं भाई, आवा चले जाते हैं। और आवा चले जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहाँ पर क्रांतिकारी गतिविधियों में भाग लेते हैं। समझ में आ गया? अब कंडीशन क्या होती है प्यारे साथियों, आवा चले गए, आवा चले जाने के पश्चात अब यहां पर जो इसका जो सेनापति थे यहां पर कहा जाता है, ठीक है, आवा चले जाते, आवा चले गए। यहां पर जो जोधपुर में या सॉरी आवा में जो एरिनपुरा के जो सैनिक थे जिनके द्वारा विद्रोह किया गया था, भाई तीन सैनिक माने जाते हैं। एक तो मैं यहां पर लिख देता हूं उनका नाम, एरिनपुरा में विद्रोह करने वाले सैनिक कहते हैं जोधपुर लीजियन के, एरिनपुरा में जो विद्रोह किया था उनका नाम लिख रहा हूं, याद रखना प्यारे दोस्तों क्या क्या नाम था। एक तो कहा जाता है, एक तो था मोती खां, एक था तिलक राम, हाँ तिलक राम और शीतल प्रसाद। कौन था भाई? एक तो कहाँ के, यहाँ के सैनिक, ठीक है, एरिनपुरा के सैनिक। तो एक तो नाम तो मोती खां, मोती खां, शीतल प्रसाद, शीतल प्रसाद, और दूसरे का नाम क्या है प्यारे दोस्तों, दूसरे का नाम है तिलक राम। क्या नाम है? तिलक राम। ये तीन सैनिक कहाँ के थे? ये विद्रोह करने वाले सैनिक थे। कहाँ पर? एरिनपुरा में। ये एरिनपुरा के विद्रोही सैनिक थे जिनके नेतृत्व में यहाँ पर विद्रोह कर दिया जाता है। और इधर से आसोपा का जो शिवनाथ सिंह था इनके साथ था।
और इसी के द्वारा दिल्ली चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा दिया गया था। आगे बात करें तो प्यारे साथियों क्या कंडीशन होती है। अब हम जो सिचुएशन देखते हैं, ये कांजी को मार ही देता है और बिथोड़ा पर अधिकार कर लेता है कौन। अब देखिएगा, अब इस विद्रोह का पता चल जाता है, अर्थात इसको किसको पता लगता है भाई, इसको पता लगता है किसको, जोधपुर के शासक। और जोधपुर के शासक को पता लगता है इस समय मारवाड़ का जो पॉलिटिकल एजेंट था वो कौन था भाई, मैक मोशन। कौन था? मैक मोशन यहाँ का पॉलिटिकल एजेंट था। कहाँ का? मारवाड़ का या जोधपुर। इस समय पॉलिटिकल एजेंट कौन था? मैक मोशन। और मैक मोशन कहा जाता है कि अब कंडीशन क्या होती है, ये पूरा का पूरा व्यू रचना। और यहाँ पर देखिएगा, इस तरीके से देखा जाए तो एक युद्ध होता है। इसके पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होता है, कांजी की हत्या कर देता है। अब इनके दोनों के बीच में क्या ठन जाती है, विरोध हो जाता है। विरोध हो जाने के पश्चात एक युद्ध होता है प्यारे दोस्तों, जिसे हम बिथोड़ा का युद्ध कहते हैं। कौन सा युद्ध होता है? बिथोड़ा का युद्ध। कौन सा युद्ध? बिथोड़ा का युद्ध होता है। थोड़ा सा छोटा कर देता देख देता कहां जा रहा है मार्ग? दिल्ली। ठीक है। और यहां पर कौन सा युद्ध होता है? बिथोड़ा का युद्ध। बिथोड़ा का युद्ध, बिथोड़ा का युद्ध होता है। और बिथोड़ा का जो युद्ध होता है ये आवा पाली में ही पड़ता है प्यारे दोस्तों। कहाँ होता है, पड़ता है? ये होता है 8 सितंबर को। कब होता है भाई? 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को बिथोड़ा का युद्ध होता है। 8 सितंबर और अठारह सौ सत्तावन को कहा जाता है कि बिथोड़ा का युद्ध होता है। इसमें जो युद्ध युद्ध होता है प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन होती है, चलिएगा कब की बात करें, 8 सितंबर, 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। चलेगा इस बिथोड़ा का युद्ध, बिथोड़ा का युद्ध होता है प्यारे दोस्तों, कब होता है ये? 8 सितंबर, 8 सितंबर, 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को, 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को ये युद्ध होता है। ये युद्ध किस किस के मध्य होता है, यहां पर विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। ये जो युद्ध होता है प्यारे दोस्तों, एक तरफ तो आपका कुशाल सिंह चंपावत, कौन? एक तरफ तो कुशाल सिंह चंपावत और अंग्रेजी सेना जो आती है कैप्टन हिथकोट। कौन आता है इसमें? कैप्टन हिथकोट आता है। और कैप्टन हिथकोट यहाँ पर कहा जाता है अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करता है और इसमें पूरे के पूरे क्रांति भाग लेते हैं। जो कहाँ से, एरनपुरा से जो आए थे वो किसके साथ मिल जाते हैं? ये कुशाल सिंह चंपावत के साथ मिल जाते हैं।
अब इसमें कौन भाग लेता है? एक तो हितकोट आता है अंग्रेजों की ओर से, और कुशाल कुशल राज सिंघवी जो किसका सेनापति हुआ करता है प्यारे दोस्तों, ये तख्त सिंह का सेनापति था। कुशल राज सिंघवी के साथ साथ ओनाड सिंह पंवार और रायमल लोडा भी भाग लेता है, रायमल सोडा भी भाग लेता है। तो यहाँ पर देखते हैं पिथौड़ा का युद्ध, और पिथौड़ा के युद्ध में एक तो कौन कौन भाग लेता है, इधर तो कुशाल सिंह चंपावत, कौन? कुशाल सिंह, कुशाल सिंह चंपावत, कुशाल सिंह चंपावत वर्सेज अंग्रेजों की तरफ से हितकोट, कैप्टन हितकोट, कौन? हितकोट, कैप्टन हितकोट भाग लेता है। के साथ ही ओनाड सिंह पंवार, ओनाड सिंह, ओनाड सिंह भाग लेता है। और इसके पास साथ ही प्यारे दोस्तों जयमल सोडा, कौन? जयमल सोडा, जिसके सॉरी राजमल सोडा, कौन? राजमल सोडा, कौन भाग लेता है? और राजमल सोडा कौन भाग लेता है? राजमल सोडा भाग लेता है इस युद्ध में। के साथ एक और भाग लेता है, और वो कौन था प्यारे दोस्तों, इसमें इस युद्ध में जो भाग लेने वाला था वो था, कहा जाता है कि ये तीनों, अच्छा, तीनों व्यक्ति, तीन व्यक्ति तीनों ही भाग लेते हैं। किसमें भाग लेते हैं? ये बिथोड़ा के युद्ध में। और पिथौड़ा के युद्ध में जो भाग लेते हैं प्यारे दोस्तों, और कहा जाता है दोनों बीच, दोनों सेनाओं के बीच में भयंकर युद्ध होता है। भयंकर युद्ध होने के बाद इस युद्ध में कौन विजय हो जाता है? इस युद्ध में कुशल सिंह चंपावत, कुशाल सिंह चंपावत विजय होता है। इस युद्ध में कौन विजय हुआ? इस युद्ध में विजय होता है कुशाल सिंह चंपावत। कौन विजय हुआ? कुशाल सिंह चंपावत विजय हो जाता है। कौन विजय होता है भाई? कुशाल सिंह चंपावत इस युद्ध में विजय होता है। अब कुशाल सिंह चंपावत विजय हो जाता है और विजय हो जाने के पश्चात ये सेना वापस लौट जाती है। और कहा जाता है पर दोस्तों क्या कंडीशन होती है कि इसमें ओनाड सिंह मारा गया। क्या इस युद्ध में ओनाड सिंह जो था ये वीर गति को ये मारा जाता है। कि क्या हो जाती है इस युद्ध में? ये मारा गया, मारा गया। कौन मारा गया भाई? इस युद्ध में ओनाड सिंह मारा गया। ठीक है, ये याद रखना कि ये मारा जाता है। कौन? ओनाड सिंह मारा जाता है इस युद्ध में। इस युद्ध में मारा जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों दूसरा जो युद्ध होता है वो होता है, अब कंडीशन क्या होती है कि इसके 10 दिन बाद, कब प्यारे दोस्तों? इसके 10 दिन बाद और 18 सितंबर को, कब की बात करें प्यारे दोस्तों? 18 सितंबर को। कब? 18 सितंबर को। इधर तो ये 18 सितंबर को युद्ध होता है। 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को युद्ध होता है। और कौन सा? चेलावास का युद्ध। कौन सा? चेलावास का युद्ध, चेलावास का युद्ध, चेलावास का युद्ध होता है प्यारे दोस्तों। ये चेलावास यहाँ है, ठीक है, और बिथोड़ा यहाँ है, ये बिथोड़ा में होता है। और एक चेलावास का युद्ध ये कहाँ होता है? ये 18 सितंबर को होता है। इसके जस्ट जस्ट दिन बाद, उसके जस्ट 10 दिन बाद ये युद्ध होता है। और 10 दिन बाद युद्ध होने के पश्चात बात करें प्यारे दोस्तों, इसमें कौन-कौन भाग लेता है?
एक तरफ तो कुशाल सिंह चंपावत की सेना लड़ती है और दूसरी तरफ पॉलिटिकल एजेंट खुद आता है जो जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस था, और मारवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट, ठीक है, एजीजी खुद आता है जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस, और मारवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट मैक मोशन आता है। कौन आता है भाई? मैक मोशन भी इस युद्ध में भाग लेने के लिए आता है। मैक मोशन इस युद्ध में भाग लेने के लिए आता है। और इस युद्ध में भाग लेने की बात करें प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन होती है, ये जो युद्ध होता है इसमें अंत में कौन जीतता है? इसमें कुशाल सिंह चंपावत की विजय होती है। तो बात करें चेलावास का युद्ध, और चेलावास का युद्ध कहा जाता है कौन कौन किस किस के बीच होता है चेलावास का युद्ध प्यारे दोस्तों। इसमें एक तरफ तो कुशाल सिंह चंपावत, कौन? कुशाल सिंह चंपावत, कुशाल सिंह चंपावत वर्सेज कौन था? एक तो पॉलिटिकल एजेंट या सॉरी एजीजी कौन था? Patrick Lawrence, Patrick Patrick Lawrence, Patrick Lawrence स्वयं भाग लेता है। इसके साथ जोधपुर का या मारवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट मैक मोशन, कौन आता है भाई? मैक मोशन, मैक मोशन इसमें भाग लेता है। और विजय किसकी होती है प्यारे दोस्तों इस युद्ध में? जो विजय होती है इसमें कुशाल सिंह चंपावत की विजय होता है। किसकी विजय हो जाती है इस युद्ध में? कहा जाता है कि एक तरफ से मान लीजिए इस तरीके से ये कुशाल सिंह चंपावत की सेना आई और कुशाल सिंह चंपावत की सेना इधर खड़ी है और इधर से जो है ये जीजी की सेना आई और इधर से किसकी, चित्तकोट की सेना आई। तो कहा जाता है कि यहाँ पर क्या कंडीशन होती है प्यारे दोस्तों, इस कंडीशन में यहाँ पर जो सेना लड़ी और लड़ने के पश्चात क्या होता है कि इसको, किसको, मैक मोशन को यहाँ पर मौत के घाट उतार दिया जाता है। मैक मोशन को मौत के घाट उतार दिया जाता है, इसका सिर काट लिया जाता है। सिर काटने के पश्चात आवा के किले के दरवाजे पर लटका दिया जाता है। इसका मैक मोशन का, यहाँ जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट मैक मोशन का सिर काटकर आवा के किले के दरवाजे पर लटका दिया जाता है। और इसका, इसमें किसकी विजय होती है? कैप्टन सॉरी कुशाल सिंह चंपावत की विजय होती है। कुशाल सिंह चंपावत की विजय होने के पश्चात मेरे दोस्तों क्या कंडीशन होती है कि अंग्रेज इससे डरने लग जाते हैं कुशाल सिंह चंपावत से, क्योंकि इसने दो बड़े युद्धों में विजय प्राप्त कर ली। और इस समय इनके विजय के पश्चात यहाँ पर एक गाना बजता था। कौन सा गाना बजता था? ढोल बाजू चंग बाजू और बाजू बाकियो, एजेंट को मारकर दरवाजे पे टांकियो। ये काफी चला था भैया, काफी प्रचलित गाना है उस जमाने का, उस टाइम का। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों कई टाइम तक, बहुत टाइम तक ये कौन सा यहाँ पर जो चला था, क्या चला था, ये गाना चला था, ठीक है। अब कंडीशन क्या होती है प्यारे दोस्तों? कंडीशन ये होती है कि मैक मोशन मारा जाता है और मैक मोशन को क्या मौत के घाट उतार दिया जाता है। किसके द्वारा? इसका सिर काट लिया जाता है और आवा के किले के दरवाजे पर लटका दिया जाता है। किस पर लटका दिया जाता है? आवा के किले पर लटका दिया जाता है, याद रखिए, ठीक है। जब आवा के किले पर लटका दिया गया और इसमें देखना यहां पर किसकी, इसकी मृत्यु होती है।
मृत्यु हुई और सिर काटकर, सिर काटकर आवा के किले पर लटका दिया गया। आवा, आवा के किले पर लटका दिया गया, किले पर लटकाया गया। किसका सिर काटकर भाई? आवा के, सॉरी यहां पर मेक मोशन का सिर काटकर कहां पर? आवा के किले के दरवाजे पर लटका दिया गया। अब कंडीशन क्या होती है कि इन दोनों युद्धों में विजय होने के पश्चात अंग्रेज डरने लगते हैं। किससे? कुशाल सिंह चंपावत से। इस युद्ध को गोरों और कालों का युद्ध भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? गोरों और कालों का युद्ध भी कहा जाता है। इस युद्ध को, इस युद्ध को क्या कहा जाता है? गोरों व कालों का युद्ध भी कहा जाता है। गोरों व कालों का युद्ध कहा जाता है। क्या कहा जाता है इस युद्ध को? एक तरफ तो अंग्रेज लड़ रहे थे, दूसरी तरफ से अपने भारतीय लड़ रहे थे, और भारतीय होने के कारण इनको भारतीयों को काला कहा जाता है। पर दोस्तों, तो इस युद्ध को क्या कहा जाता है? गोरों व कालों का युद्ध भी कहा जाता है। ये विशेष कौन से युद्ध को? अपने चेलावास के युद्ध। ठीक है, तो कब हुआ? 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। कहां पर? चेलावास पाली में पड़ता है प्यारे दोस्तों। कहां पर? चेलावास नामक स्थान पर पाली में ये युद्ध होता है। युद्ध होने के पश्चात क्या कंडीशन होती है? ठीक है, तो कहां पर होती है भाई? जहां पर चेलावास में ये युद्ध होता है, भयंकर युद्ध होता है। चलेगा, अब बात करें इस युद्ध के बाद इसकी कुशाल सिंह की चंपावत की देवी थी कुशा, कौन सी देवी थी भाई? सुगाली माता। सुगाली माता के बारे में कहा जाता है, अंग्रेजों को पता चला, यहाँ के जनसामान्य से पूछा अंग्रेजों ने कि भाई ये युद्ध क्यों जीत रहा है? यहाँ के लोगों ने कहा इससे कि इसके ऊपर सुगाली माता का आशीर्वाद है। किसका आशीर्वाद है? सुगाली माता का आशीर्वाद है, और जब तक उसका आशीर्वाद रहेगा तब तक आप विजय प्राप्त नहीं कर सकते। तो अंग्रेज डरने लगे इससे, कुशाल सिंह चंपावत से अंग्रेज डरने लगे। और डरने के वजह से प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है? कंडीशन ये होती है कि जब यहां के लोगों ने तो आक्रमण करना ही बंद कर दिया और सितंबर से लेकर जनवरी तक कोई आक्रमण ही नहीं किया। सितंबर से लेकर कोई जनवरी तक कोई आक्रमण नहीं किया, और आक्रमण नहीं किया तो कंडीशन क्या होती है प्यारे दोस्तों? इसके बाद कहां से? दिल्ली से सेना बुलवाई जाती है और दिल्ली से कर्नल होम्स आता है। कौन आता है भाई? कर्नल होम्स आता है। और होम्स कहा जाता है कि 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को, 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को किसके ऊपर आक्रमण करता है? यहां पर आवा के ऊपर आक्रमण करता है और आवा को चारों तरफ से घेर लेता है। आवा का युद्ध, और आवा का युद्ध में यहां लिख देता हूं प्यारे दोस्तों, चलिएगा, चेलावास है। इसके बाद जो होता है क्या होता है प्यारे दोस्तों, तो एक बार मिटा देता हूं मैं, रचना आपको समझ में आएगी होगी। लेना पे एक चीज ध्यान से।
चलेगा प्यारे साथियों, अब जो बात कर रहे हैं, अब जो बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं के बाद आवा का युद्ध। कौन से युद्ध की बात करें? आवा का युद्ध, आवा का युद्ध, आवा का युद्ध है कब? 20 जनवरी, 20 से 24 जनवरी, 24 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन, अठारह सौ अट्ठावन। इसके बाद कौन सा युद्ध होता है? आवा का युद्ध होता है। किस किस के बीच होता है ये जो युद्ध होता है आवा का युद्ध? प्यारे दोस्तों देखिएगा, एक तरफ तो कुशाल सिंह चंपावत, कौन? कुशाल सिंह चंपावत, और कुशाल सिंह चंपावत वर्सेज किसकी बात करें? यहां पर अंग्रेज colonel Holmes, colonel Holmes, colonel Holmes के नेतृत्व में ये युद्ध होता है। और अंग्रेज और सॉरी यहाँ कुशाल सिंह चंपावत और कर्नल होम्स के नेतृत्व में ये युद्ध होता है। इस युद्ध की बात करें तो हंसराज जोशी इसका सहयोगी था। इसमें कौन था एक? हंसराज जोशी, हंसराज जोशी, हंसराज जोशी इसका सहयोगी था कर्नल होम्स का। और इसमें क्या होता है, अंततः इसकी ओर से पृथ्वी सिंह, कौन? पृथ्वी सिंह लड़ रहा था। कहाँ का? ये लांबिया का। कहाँ का? लांबिया का ठाकुर था, लांबिया का ठाकुर था, ठीक है। ये किसकी ओर से लड़ रहा था? कुशाल सिंह चंपावत की ओर से लड़ रहा था। और देखिएगा प्यारे दोस्तों, अब कंडीशन क्या होती है, हंसराज जोशी इसकी तरफ से लड़ता है, कुशाल सिंह यहाँ पर ये विजय होता है। कौन विजय हो जाता है यहाँ पर? कर्नल होम्स विजय होता है। और कर्नल होम्स विजय होने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, सुनो। युद्ध चल रहा था, युद्ध के दौरान ही जब किसको कुशाल सिंह चंपावत को लगा कि हमारी पार नहीं पड़ रही, हमारी सेना सही रूप से नहीं जीत पा रही और जीत नहीं पा रही है, तो ये सेना एकत्रित करने के लिए और सेना लाने के लिए यहाँ से निकल जाता है। निकल जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है कि ये सहायता लेने के लिए सलूम्बर की ओर चला जाता है और वापस ही नहीं आता। इस युद्ध का नेतृत्व किसको सौंप जाता है? पृथ्वी सिंह को, लांबिया के पृथ्वी सिंह को सौंपकर इस युद्ध से भाग जाता है। और अंत में इस हंसराज नामक जोशी के क्या विश्वासघात करने के कारण क्या होता है प्यारे दोस्तों, इस युद्ध में कर्नल होम्स की विजय हो जाती है। विजय हो जाने के पश्चात आवा पर अधिकार कर लेता है। 24 जनवरी को, कब प्यारे दोस्तों? 24 जनवरी को, कब की बात करें? 24 जनवरी को, 24 जनवरी को, 24 जनवरी को colonel Holmes, colonel Holmes, Holmes Auwa पर, आवा पर अधिकार कर लेता है, अधिकार कर लेता है, कर लेता, ठीक है। कर्नल होम्स अधिकार कर लेता है। अधिकार कर लेने के पश्चात यहां पर पूर्ण रूप से किसकी पराजय हो जाती है? ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत की पराजय हो जाती है। अब ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत यहां से निकल जाता है। निकल जाने के पश्चात क्या कंडीशन, आवा पर किसका अधिकार हो जाता है भाई? किसका अधिकार हो गया? आवा पर जो है अंग्रेजों का अधिकार हो गया। यहां से निकलने के पश्चात ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत, किसकी बात करें प्यारे दोस्तों? ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत की बात करें, किसकी? कुशाल सिंह चंपावत, कुशाल सिंह चंपावत का पूरा नाम है कुशाल सिंह चंपावत। कुशाल सिंह चंपावत यहां से निकल जाने के पश्चात ये कहां पहुंचता है? ये यहां से निकल जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों ये पहुंचता है कोठारिया, और कोठारिया पड़ता है राजसमंद। कहां पहुंचता है? कोठारिया। कहां पहुंचता है? कोठारिया पहुंचता है। और कोठारिया पड़ता है प्यारे दोस्तों राजसमंद में। कहां पहुंचता है? राजसमंद में। कोठारिया राजसमंद पहुंचता है। और कोठारिया राजसमंद में यहाँ का जो शासक था प्यारे दोस्तों, यहाँ का शासक कौन था इस समय? यहाँ का जो शासक था कोठारिया का शासक हुआ करता था प्यारे दोस्तों कौन? अब कंडीशन है यहाँ का शासक था जोध सिंह। कौन? जोध सिंह। कोठारिया का शासक जोध सिंह के यहाँ क्या लेता है? ये शरण लेता है। इसको शरण देता है कोठारिया के शासक जोध सिंह किसको? ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत को शरण देता है। और शरण देने के पश्चात यहां से कहां निकल जाता है? और यहां पर जो पूछा था प्यारे दोस्तों ये कब? 28 जनवरी। कब? 28 जनवरी को यहां से निकल जाता है आवा से। कहां से? आवा से निकला और 28 जनवरी को यहां पहुंच जाता है। अब कंडीशन क्या है, सुनो ध्यान से। कंडीशन ये होती है कि यहां पर कुछ समय रुकता है और ठाकुर जोध सिंह के यहाँ क्या रुकता है। रुकने के पश्चात कुछ समय पश्चात यहां से चला जाता है सलुम्बर। कहाँ चला जाता है? यहां से सलुम्बर चला जाता है। कहाँ चला जाता है ये? सलुम्बर चला जाता है। कहाँ चला जाता है भाई? सलुम्बर। और सलुम्बर का जो ठाकुर था इस समय, सलुम्बर का ठाकुर कौन था यहाँ पर? सलुम्बर का ठाकुर रतन सिंह था। कौन था प्यारे दोस्तों? कौन था? सॉरी रतन सिंह, रावत केसरी सिंह। कौन था? केसरी सिंह। कौन था?
केसरी सिंह। सलूम्बर का ठाकुर कौन था भाई? केसरी सिंह था। और केसरी सिंह के यहाँ जाकर ये शरण लेता है। बाद में कहाँ चला जाता है? इसके बाद ये केसरी सिंह के यहाँ चला जाता है। सलूम्बर के केसरी सिंह सलूम्बर उदयपुर में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है भाई? सलूम्बर उदयपुर में पड़ता है। केसरी सिंह के यहाँ शरण लेता है। इसके पश्चात ये यहाँ से निकल जाता है। निकल जाने के पश्चात कहाँ चला जाता है भाई? सलूम्बर के केसरी सिंह के यहाँ से निकल जाने के पश्चात नीमच चला जाता है। और नीमच चला जाने के पश्चात 8 अगस्त यहां से निकल जाता है। और यहां से निकल जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहां से कहां चला जाता है? ये नीमच चला जाता है। कहां चला जाता है? नीमच। और नीमच कहां पर पड़ता है? एमपी में। कहां पर प्यारे दोस्तों? यहां पर 8 अगस्त, कब प्यारे दोस्तों? 8 अगस्त अठारह सौ अट्ठावन को, 8 अगस्त अठारह सौ अट्ठावन को क्या करता है प्यारे दोस्तों? 8 अगस्त अठारह सौ अट्ठावन को ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत यहां पहुंचता है। और यहां पहुंचने के 8 अगस्त अठारह सौ साठ, सॉरी 8 अगस्त 1860 को ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत कहां पहुंचता है? नीमच पहुंचता है। और नीमच पहुंचने के पश्चात यहां पर आत्मसमर्पण कर देता है, अंग्रेजों के लिए आत्मसमर्पण कर देता है। क्या कर देता है भाई? आत्मसमर्पण कर देता है। क्या कर देता है? आत्मसमर्पण कर देता है। आत्मसमर्पण कर दिया, कर दिया किसने? ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत ने आत्मसमर्पण कर दिया। और आत्मसमर्पण कर देने के पश्चात बात करें, आत्मसमर्पण कर देने के पश्चात यहां पर बात करें, कहा जाता है कि यहां से इसके पश्चात आत्मसमर्पण कर दिया। आत्मसमर्पण कर देने के पश्चात अंग्रेजों ने इसको बंदी बना लिया, बंदी बना लिया। और इसके जांच के लिए, इसकी किसकी, कुशाल सिंह चंपावत की जांच के लिए टेलर आयोग, कौन सा टेलर आयोग बिठाया, टेलर कमीशन बिठाया प्यारे दोस्तों, कौन सा टेलर कमीशन बिठाया, टेलर कमीशन बिठाया। और इसने इसकी जांच की। कौन से कमीशन ने इसकी जांच के लिए, ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत की जांच के लिए, और इसने अंग्रेजों से जाकर कहा भाई मैं आपका मित्र था, क्या इसने आत्मसमर्पण किया तो उस समय मैं आप, मेरी आपसे कोई दुश्मनी नहीं थी और आपसे दुश्मनी भी नहीं थी और आपसे कोई मतलब ही नहीं था भाई मेरे को, मैं काय को आक्रमण करता आपके, जब आक्रमण ही नहीं करना था, मैं तो अपन दोनों तो भाई भाई यानी कि दोस्त है, तो फिर तूने आक्रमण क्यों किया? अंग्रेजों ने कहा इससे कि आक्रमण मैंने आपसे कोई मतलब नहीं है, मेरा दुश्मनी थी जोधपुर के तख्त सिंह से। किससे दुश्मनी थी भाई? उससे दुश्मनी थी, और उसके चक्कर में आप बीच में ही आधी रोटी में डाल लिया आप लोगों ने, इस कारण आपस से। बात तो सही है कि आसपास वालों से पूछा कि हाँ सही बात है। इसका पता लगाने के लिए ये दोषी है या नहीं है, इसका पता लगाने के लिए किसका, टेलर कमीशन का गठन किया, और टेलर कमीशन ने इसको निर्दोष साबित कर दिया। कब प्यारे दोस्तों? इस टेलर कमीशन ने इसको निर्दोष साबित कर दिया 10 नवंबर 1860 को।
10 नवंबर 1860 को टेलर कमीशन ने इसको निर्दोष साबित कर दिया। कब? 10 नवंबर 1860 को, और निर्दोष साबित कर दिया। क्या? निर्दोष, निर्दोष साबित कर दिया और निर्दोष साबित करके इसको रिहा कर दिया। अंग्रेजों ने इसको क्या कर दिया? फ्री कर दिया, रिहा कर दिया। और रिहा कर देने के पश्चात ये यहां से कहां चला जाता है प्यारे दोस्तों? नीमच से कहां चला गया? इसके बाद ये उदयपुर चला जाता है। कहां चला जाता है अभी? उदयपुर चला जाता है। कौन? यहां के बाद कहां चला जाता है? ये उदयपुर चला जाता है। कहां चला जाता है? उदयपुर चला जाता है। और उदयपुर में ही प्यारे दोस्तों यहाँ पर कई बार इसने जोधपुर पर कई क्षेत्रों पर आक्रमण भी किया। आक्रमण करने के पश्चात सेना जुटाई, लेकिन सफलता नहीं मिली प्यारे दोस्तों। और यहाँ पर 1864 में, कब प्यारे दोस्तों? 1864 में कुशाल सिंह की मृत्यु हो जाती है। 1864 में कुशाल सिंह की, किसकी? कुशाल सिंह की, कुशाल सिंह किसकी प्यारे दोस्तों? कुशाल सिंह की मृत्यु, मृत्यु हो गई, हो गई, ठीक है। कहां पर? उदयपुर में। कहां पर हो गई? उदयपुर में इसकी मृत्यु हो जाती है। किसकी? कुशाल सिंह चंपावत की मृत्यु अंत में जोधपुर में जा, सॉरी उदयपुर में जाकर इसकी मृत्यु हो जाती है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना। अंत में कहां पर प्यारे दोस्तों? अंत में इसकी मृत्यु हो जाती है का, का उदयपुर, ठीक है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। और ये था आपका आवा का विद्रोह। और आवा के विद्रोह की बात करें प्यारे दोस्तों, आवा के विद्रोह के बाद किस प्रकार से कुशाल सिंह चंपावत यहाँ पर कहाँ कहाँ घूमा, कहाँ कहाँ नहीं घूमा, ये पूरा वीर रचना। कुशाल सिंह चंपावत कहाँ? कोठारिया गया, कोठारिया से फिर कहाँ गया? सलूम्बर गया, सलूम्बर से नीमच गया, नीमच से पश्चात उदयपुर गया और इसके जांच के लिए टेलर कमीशन का गठन किया और नौ दस नवंबर को क्या इसको रिहा कर दिया गया, इसको निर्दोष साबित कर दिया गया। निर्दोष साबित करने के पश्चात इसको रिहा कर दिया गया और अंत में किधर चला जाता है? उदयपुर की ओर चला जाता है और हो जाती है प्यारे दोस्तों। आज के लिए इतना, इतना ही काफी प्यारे दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट जोश और जुनून के साथ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के साथ। जय हिंद, जय भारत।